ओ शपथ ग्रहण के बाद अब मंत्रालयों का भी बंटवारा हो गया है, जहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो मोदी की टीम है वो मोटे तौर पर वही है जो मोदी 2.0 में थी। रक्षा, चाहे सड़क परिवहन हो, चाहे वित्त हो, चाहे विदेश हो, चाहे गृह मंत्रालय हो, सब में लगभग वही चेहरे हैं जिसे हमने पिछली मोदी सरकार में देखा था। तो कुल मिलाकर प्रधानमंत्री मोदी ने इस अपने तीसरे कार्यकाल में जहाँ पर वो सहयोगियों के दम पर अपनी सरकार बना रहे हैं, सहयोगियों को जगह तो दी है, लेकिन अभी भी उनके मंत्रिमंडल का जो बड़ा चेहरा है वो वही है जो पहले हमें दिखाई देता था। पीयूष गोयल साहब वाणिज्य और उद्योग, निर्मला जी के पास अभी भी वित्त विभाग है, देश के गृह मंत्री भी आ, वही हैं, देश के रक्षा मंत्री भी वही हैं, लेकिन कुछ एक नाम जो जुड़े हैं, घटे हैं, उन पर हम चर्चा करेंगे। लेकिन बड़ी खबर यह है, बिग न्यूज ये है, फोकस न्यूज ये है कि मोदी सरकार ये संदेश देना चाह रही है अपने तीसरे कार्यकाल में कि उनका जो एजेंडा है, चाहे वो विकास को लेकर हो, चाहे वो अन्य नीतियों को लेकर हो, वो अमूमन जारी रहेगा, प्रोग्रेस जारी रहेगी और उनकी वही टीम, वही कोर टीम उनके साथ काम करती हुई नजर आएगी। तो इसी पर हम करेंगे विस्तार के साथ चर्चा। हाँ, नए घटक दल जुड़ने से, नए सहयोगी आने से, कुछ बड़े चेहरे नए लेने से क्या अंतर पड़ा है और थोड़ी बहुत रिशफलिंग हुई है, उनके क्या मायने हैं, ये सारी बातचीत अब हम करेंगे। और इस चर्चा में हमारे साथ शामिल हो रहे हैं वरिष्ठ पत्रकार विजय त्रिवेदी, वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार अनिल पद्मनाभन, वरिष्ठ पत्रकार सतीश के सिंह और राजनीतिक विश्लेषक सज्जन कुमार। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अब चूंकि हम एक Business News चैनल है, अनिल सर अगर आप मुझे सुन पा रहे हो, निर्मला सीतारमन उनके पास वित्त मंत्रालय रहने वाला है। थोड़े कयास थे कि वित्त मंत्रालय में क्या परिवर्तन होगा, क्या निर्मला जी की जगह कोई और आ सकता है या बाकी के भी की पोर्टफोलियोज, सब कुछ इंटैक्ट है, क्या मैसेज है?
जी, हमारे अंदाजन से निर्मला जी वित्त मंत्री बनेगी एंड uh, अगर बनी, यदि बनी तो एक तरीके से कंटिन्यूटी है, because पिछले पाँच साल से उन्होंने कमान संभाला हुआ है वित्त मंत्रालय में और जो उन्होंने इंटरिम बजट प्रेजेंट किया था उसी में सारे आसार थे कि जो मेन बजट आएगा उसके भारी कॉन्टूर्स क्या रहेंगे, कि आर्किटेक्चर क्या रहेगा। तो और ये चुनाव के नतीजे के बाद कुछ तो तब्दीलियाँ होंगी। जो चुनाव का जो मैसेज आया है एक तरीके से वोटर्स की तरफ से, वो ज़रूर उसका कहीं ना कहीं रिफ्लेक्शन होगा बजट में, पर ज़्यादातर कंटिन्यूटी रहेगा। और जो उन्होंने मतलब कि एक तरीके से एक, एक फाउंडेशन बनाया है फिस्कल कंसोलिडेशन और मतलब ये गार्ड रेल्स के अंदर ही खर्चे करने का, ज़्यादातर फजूल खर्चे कम करने का और टारगेटेड स्पेंडिंग का, ये सब तो कंटिन्यू रहेंगे बट एक बजट में एक डेफिनेट मेरे, मुझे उम्मीद है कि जो चुनाव का जो नतीजा है, उसका जो मैसेज है, उसका ज़रूर कहीं ना कहीं रिफ्लेक्शन होगा।
हम्म, हम्म, ठीक है सतीश जी, अमूमन Cabinet में वही चेहरे हैं जो प्रधानमंत्री मोदी की प्रीवियस टीम में थे, बड़ी पिक्चर वही है, मैसेज क्या है?
मैसेज कंटिन्यूटी और स्टेबिलिटी का है। मैसेज इस बात का है कि भारतीय जनता पार्टी मोदी जी इसको डोमिनेट कर रहे हैं एलाइज के आने के बावजूद, और उन्होंने लगता है जो चाहा है वही किया है, क्योंकि आ, कोई भी इकोनॉमिक मंत्रालय में तो लगभग कोई चेंज नहीं है। गृह मंत्री भी अमित शाह हैं। ये एक हमने देखा खट्टर साहब को बड़ी ज़िम्मेदारी दी गई है, जिसमें हाउसिंग भी है, अर्बन अफेयर्स भी है, और shivraj singh chauhan उनको जो है, तो मैं मानता हूँ shivraj singh chauhan को आप देखिएगा तो एग्रीकल्चर भी है, रूरल एरिया, रूरल डिपार्टमेंट भी है, तो ये इस तरह से तो मुझे लगता है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर हो बीजेपी की है। और दूसरा कि जो मेरा ये कहना है कि आ, सोशल और इकोनॉमिक, ये सोशल पार्ट में आप देखिएगा तो जो मंत्री मंत्री लगाए गए हैं उनकी ज़िम्मेदारी को, को इस बात का लगता है सरकार को एहसास है, और इकोनॉमिक में तो कोई प्रैक्टिकली नो चेंज है। मेरा ये कहना है कि इसमें कोई सरप्राइज़ नहीं है, इस मंत्रालय के आवंटन में कोई सरप्राइज़ नहीं है। अब सरप्राइज़ पता नहीं एलाइज की तरफ से होता है नहीं होता है, ऐसा एकदम स्मूथ हो गया है कि कुछ आप कह नहीं सकते। मोटी बात मेरे हिसाब से दो है। एक कि इस सरकार को संवेदनशीलता दिखानी पड़ेगी, सुनना पड़ेगा और उस हिसाब से आगे बढ़ना पड़ेगा। वो शायद उसमें थोड़ी सी इनके ऊपर आरोप उदंडता वगैरह का लग गया, एक तरफा होने का लग गया, तो वो एक पार्ट है। और दूसरा पार्ट क्या है कि जो, जो सोशल पार्ट है कि जो यूथ की समस्या है, जो इस तरह की जो आम आदमी की समस्या है, इसके ऊपर हालाँकि आज तीन करोड़ एक्स्ट्रा घर देने का पोर्टफोलियो पटने बटने से पहले ही हो गया, तो वो सब तो ठीक है, लेकिन देश के युवाओं को देखते हुए काम करना पड़ेगा। अब वही जो अगर इकोनॉमिक ग्रोथ पे भी अगर ध्यान है, फास्ट ग्रोथ पे भी ध्यान है, विकसित भारत पर भी ध्यान है, रैपिड ग्रोथ पर भी ध्यान है, तो उसमें जो उसका एम्प्लॉयमेंट क्वेश्चन है, या जिसको हम रोजगार कहते हैं, जिसमें धंधा रोजगार धंधा भी कहते हैं, उसको ध्यान रखना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है।
हम्म, ठीक है
और व्यवहार भी, व्यवहार भी बदलना चाहिए थोड़ा पहले से।
जी जी, व्यवहारिक मुद्दों पे हम और बातचीत करेंगे यहाँ पर। त्रिवेदी साहब, अलायंस के साथ इस बार सरकार का पूरा दारोमदार टिका है, लेकिन जिस तरीके से अब ये हमें Cabinet और पूरा मंत्रिमंडल दिखाई दे रहा है, इसमें क्या लगता है कि अलायंस को बहुत अच्छी तरह से साध लिया है? ऐसी कहीं कोई मशक्कत या दिक्कत मुझे दिखाई नहीं दे रही। सारे की पोर्टफोलियोज बीजेपी के नेताओं के पास है। इनफैक्ट वही लोग हैं जो पहले भी कर रहे थे, उन्हीं के साथ या तो आ, आ, उनके सहयोगी मंत्री बनकर आ रहे हैं या फिर आ, आ, जो आ, मान के चल रहे थे कि रेल कोई मांग लेगा कि कृषि कोई मांग लेगा, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ।
जी विपिन, आज जब प्रधानमंत्री जी ने Cabinet बैठक की, आप जो जिस तरह से नरेट करें वो बिल्कुल ठीक बात है, आपने उसको ठीक से एनालाइज किया है। लेकिन प्रधानमंत्री जी ने जब आज Cabinet की बैठक शुरू की मंत्रालयों के बंटवारे से पहले, तो उन्होंने एक लाइन कही थी कि आप सभी लोग, आप में से ज्यादातर लोग अपना काम करते रहेंगे। उसका मतलब ही था कि वो कंटिन्यूटी चाहते हैं। और आप दो बातें समझिए इस सरकार में, एक तो बड़ा काम है कि सहयोगियों के साथ गठबंधन की सरकार है, लेकिन वो गठबंधन की सरकार औपचारिक तौर पर है, क्योंकि 240 एमपीज के बाद जो छोटे मोटे दल और टीडीपी और जो जेडीयू आई है, उससे बहुत बड़ा फर्क सरकार पर नहीं पड़ रहा। और ये उन्होंने तय करके बता दिया कि जितने भी महत्वपूर्ण मंत्रालय, सीसीएस को लेकर भी चर्चा हो रही थी, तब भी ये साफ था कि सीसीएस में से भारतीय जनता पार्टी कोई मंत्रालय नहीं बदलेगी। और जो समाज का सामाजिक मंत्रालय है वो भी अपने पास रखे, एग्रीकल्चर अपने पास है, रूरल डेवलपमेंट अपने पास है, पावर जो है वो अपने पास है, तो वो एक बड़ा काम है। लेकिन देखिए, जिस सरकार में चार पूर्व अध्यक्षों पार्टी के, अमित शाह है, नितिन गडकरी है, राजनाथ सिंह है और जेपी नड्डा है, उनको लेना और छह पूर्व मुख्यमंत्रियों को शामिल करना, उन सबको शामिल भी कर लेना और खुश भी रखना, ये कोई आसान <laughs> काम नहीं है कि जो बड़ा काम किया है। एक बड़ा बदलाव मुझे लग रहा है कि मनसुख मांडविया साहब जो हेल्थ मिनिस्टर थे, जो हर्षवर्धन जी को हटाकर कोविड के बाद लाए गए थे और उन्होंने बहुत अच्छा काम किया था, वो जिम्मेदारी जेपी नड्डा साहब को दे दी गई है। हालाँकि जेपी नड्डा साहब पहली बार, पहला जो फर्स्ट टर्म था प्रधानमंत्री जी का, उसमें हेल्थ मिनिस्टर रहे थे। वो है प्रहलाद जोशी को लेकर आपको ध्यान देना पड़ेगा कि पिछला संसद सत्र और जो हमारी संसद, संसद चली, उसमें बहुत सवाल उठे थे संसदीय कार्य को लेकर और विपक्ष का जो हंगामा हुआ था, बाइकॉट हुआ था, सस्पेंशन हुआ था, तो वो एक बड़ा बदलाव किया गया है। प्रहलाद जोशी की बजाय किरण रिजिजू जी को दे दिया गया। मेरे हिसाब से तो बेहतर आ, ये बदलाव है। किरण रिजिजू जी जो है बहुत लोकप्रिय लोगों में से हैं, सांसदों में से, तो वो शायद इस काम को बेहतर तरीके से कर सकेंगे। अश्विनी वैष्णव को जो सूचना प्रसारण दिया गया क्योंकि अब अनुराग ठाकुर नहीं है, तो वो भी एक सीनियर मिनिस्टर को पहली बार बहुत लंबे समय बाद, आपको मैं याद दिलाऊं कि पिछले 10 साल में सात आईएनबी मिनिस्टर रहे हैं। इस सरकार में सबसे ज़्यादा लोग कोई बदले गए हैं तो आईएनबी मिनिस्ट्री में बदले गए हैं, वेंकैया नायडू से लेकर अरुण जेटली से लेकर सुषमा स्वराज, फिर प्रकाश जावड़ेकर, फिर स्मृति ईरानी और फिर राज्यवर्धन सिंह और फिर अनुराग ठाकुर। तो सात आईएनबी मिनिस्टर रहे हैं। तो अब अश्विनी वैष्णव इस पूरे कार्यकाल में रहते हैं कि नहीं रहते हैं, वो बड़ी बात है। शिवराज जी को जिस तरह से कृषि मंत्रालय दिया गया है, आपको याद हो तो मध्य प्रदेश को चार अवार्ड एग्रीकल्चर पर मिले थे मुख्यमंत्री रहते हुए शिवराज जी को, तो वो एक बड़ा फैसला है। हालाँकि वो कांटों का ताज है। भारतीय जनता पार्टी को सबसे बड़ा नुकसान कृषि मंत्रालय या किसानों को लेकर ही हुआ है। प्रधानमंत्री जी ने किसानों की चर्चा की, अपनी जाति चुनावों से पहले सबसे बड़ी जाति किसानों की बताई और आज सबसे पहला साइन किया वो भी किसान समृद्धि योजना की सत्रहवीं जो सूची थी उसको जारी कर दिया। तो किसानों को लेकर बड़ा काम है। खट्टर साहब को जो मिले मंत्रालय वो बहुत महत्वपूर्ण है। क्या हरियाणा के चुनाव को ध्यान में रखते गया है, क्योंकि पावर जो है ऊर्जा मंत्रालय आर के सिंह साहब के पास होता था, जो हार गए चुनाव, वो उनको दिया गया। और अर्बन डेवलपमेंट हरदीप पुरी से यहाँ पर दिया गया, ये भी एक बड़ा बदलाव है। तो लेकिन कंटिन्यूटी का एक मैसेज उन्होंने दिया है और ये भी कहा है कि सरकार प्रधानमंत्री जी जैसा चाहते हैं वैसे चलेगी और जो सारे बड़े मंत्री हैं उनको भी साधने की कोशिश इसमें की गई है। कुछ लोग समझ रहे थे कि नितिन गडकरी साहब को सीसीएस में शामिल किया जाएगा, लेकिन नितिन गडकरी को उनकी पसंद के ही मंत्रालय में बेहतर काम करने का मौका दिया गया। और ये एक सर्टिफिकेट भी है कि प्रधानमंत्री ने अपने पुराने मंत्रियों के कामकाज पर एक मोहर लगाई है कि हाँ, आपका काम पिछली बार ठीक था, इसी काम को आगे बढ़ाए।
जी राइट, ठीक है। आ, काफी सारे पॉइंट्स हैं आपकी बात में, उन्हें एक एक करके लेंगे, लेकिन सज्जन उससे पहले आपसे तो हम लगातार पूरे चुनाव के दौरान, फिर जो मंत्रिमंडल में शपथ हुई उसके दौरान, और अब फाइनली जब पोर्टफोलियो आ गए बात करते रहे। आप आ, आ, चुनाव का भी एनालिसिस करते हैं और इन चीजों का भी, पर्दे के पीछे क्या हुआ होगा? क्या ये इतना ही आसान रहा होगा जितना हमें ऑन पेपर अभी दिखाई दे रहा है? एलाइज को बोला गया होगा और वो तुरंत मान गए होंगे, क्योंकि छिटपुट छिटपुट आज दिन तक चीजें आ रही थी, कहीं कोई शिवसेना का नेता बोल रहा है, कल एनसीपी वाले बोल रहे थे, तो क्या वैसा ही हुआ होगा? और दूसरी बात यह कि जो उनकी सारी की सारी चिंताएं हैं, क्या वो इस पोर्टफोलियो में झलक रही हैं?
देखिए विपिन जी, पर्दे के पीछे एक बात स्पष्ट थी, जो क्षेत्रीय पार्टियाँ हैं NDA के अंदर, उनका ज्यादा झुकाव अपने राज्य को लेके है। नेशनल अफेयर्स में वो अपना वीटो पावर के जैसी या कोई ऐसी बात जिससे कि गठबंधन में दरार पड़ जाए, ऐसा नहीं, ये नैरेटिव में बनाया गया था। इस तरह की बातें हर कोई जानते हैं कि नीतीश कुमार हो, चंद्रबाबू नायडू हो, इन सब का झुकाव अपने अपने रेस्पेक्टिव स्टेट्स में है। इसलिए कंटिन्यूटी जो थी वो हमेशा से क्लियर थी। ओथ टेकिंग के टाइम में भी दिख रही थी, पहले भी इसकी बातें आ रही थी, लेकिन तमाम तरीके की हम लोग चर्चा करते हैं, नैरेटिव की बात करते हैं, क्योंकि कोalition एरा में फिर से इंडिया एंटर हुआ है तो ये बातें हुई थी। रही बात, आप देखिए कंटिन्यूटी है, लेकिन थोड़ा बहुत जो चेंज हुआ है, और वो चेंज जो बीजेपी ने अपने ही आ, मंत्री के बीच में किया है। पहला तो ये है कि रूरल डेवलपमेंट, एग्रीकल्चर, ये सब shivraj singh chauhan, अब उनको दिया जाना, एक तो उनका कद है, दूसरी बात देखिए, ये दिखाता है कि सरकार किस नए मोर्चे पे अभी बहुत सीरियसली इंटरवीन करने जा रही है। तो जो बिजनेस वर्ल्ड है उसके ध्यान से, उसके, उसके पर्सपेक्टिव से यह है कि रूरल इंडिया जो होगा, एग्रीकल्चर जो होगा, वो बहुत ही सीरियसली इस, इस सरकार की प्रायोरिटी है। दूसरा आप देखिए, जो मिशन जल शक्ति जो गजेंद्र सिंह शेखावत जी के पास था, वो इस पर सी आर पाटिल, सी आर पाटिल अपने सांगठनिक क्षमता के लिए गुजरात में जाने जाते हैं। एक समय बात उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने की भी चल रही थी एक साल पहले तक, तो उनको दिया जाना, ये दिखता है कि बीजेपी अपने स्पेस के तौर पे rural India, water supply, mission Jal Shakti की बात, वो सबसे जुड़ जाता है। दिख रहा है कि एक नया फ्रंटियर है जो एग्जिस्टिंग सारी की सारी जो थी उससे दिखता है। तो आप देखिए कंटिन्यूटी है, लेकिन उसमें कुछ नए डायमेंशंस जो जोड़े गए हैं वो रूरल इंडिया की है, वाटर की है, एग्रीकल्चर की है। तो कमो बेस कमो बाकी सारी नैरेटिव जो चली आ रही थी, देखिए वो सब ये है कि सरकार में की जो आलोचना हुई, आप कैसे भी हो, जब परसेप्शन बन जाता है कि इस सरकार में जिस तरीके से बड़े लेवल पे एक इंक्लूसिव अप्रोच होना चाहिए, वो दिख रहा है कि वैसा बहुत कुछ तो ट्वीकिंग नहीं हुई है, लेकिन हाँ इस बार अपेक्षा है। और shivraj singh chauhan जैसे एक बड़े नेता को बड़ी जिम्मेदारी दिया जाना, और जो थोड़ी बहुत ये दिखाता है कि ओवरऑल कंटिन्यूटी है, लेकिन इसमें यह भी हिंट है कि नया कौन सा प्रायोरिटी एरिया है जिसमें सरकार और ज्यादा काम करेगी। जी
नहीं, ये अच्छा आपने पकड़ा, इसी सवाल को मैं एक्सटेंड करता हूँ और सतीश जी के पास जाता हूँ। देखिए, शिवराज जी जिस तरह के नेता हैं, जिस तरह का उनका व्यक्तित्व है, जिस तरह का सोशल इंजीनियरिंग उन्होंने अपने मुख्यमंत्री काल में किया, और उसके अलावा जो अभी हम चर्चा कर रहे थे कि चार बार वो पुरस्कृत हुए कृषि कार्यों को लेकर। अब देखिए, शिवराज कृषि मंत्री बनते हैं तो उत्तर प्रदेश जहां प्रदर्शन बहुत खराब हुआ और किसानों का बहुत बड़ा चंक वहां से आता है, हरियाणा जहां प्रदर्शन खराब हुआ वहां पर भी किसानों को साधना है, पंजाब में रोड फिर से बनानी है। तो क्या शिवराज के माध्यम से कोशिश होगी, क्योंकि समन्वय वाले थोड़े से नेता हैं शिवराज, जहां बातचीत के जरिए, जहां मेल मिलाप के जरिए इस तरीके से चीजों को आगे ले जाना समझते हैं, तो क्या एक बहुत ही आ, सोची समझी पिक है?
देखिए, मैं मानता हूँ कि जो पिछला मोदी मंत्रिमंडल था वो थोड़ा सा कॉरपोरेट और गुजरात वाला जो एक स्ट्रक्चर है डेवलपमेंट और गवर्नेंस का, उसके तरफ था। शिवराज सिंह शुरू से ही मॉडरेट फेस रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के, और इसीलिए इतना लंबा मुख्यमंत्री के रूप में चल चल पाए और अभी भी वही बनते, लेकिन वहाँ बदला गया। तो कहने का मतलब यह है कि एक मॉडरेट फेस को बनाया गया है जो मतलब संवेदनशील है, और जैसा कि सज्जन ने ठीक कहा कि इंक्लूसिव अप्रोच बड़ा जो है वो पहले शायद नहीं था, क्योंकि किसानों का कोभाजन मतलब बहुत हुआ है, और वो जो कारपोरेट या अर्बन इकोनॉमिक या वेस्टर्न इकोनॉमिक फोकस था तो उससे थोड़ा ये हट करके, इसलिए मैंने आपको शुरू में ही कहा कि सोशल और इकोनॉमिक पार्ट में इसको बांट दीजिए इस मंत्रिमंडल को, तो वो सारी चीज़ें दिख रही है। और कोर्स करेक्शन भी मैं इसे कहूँगा, मैं इसे कोर्स करेक्शन कहूँगा। देखिए, इंफ्रास्ट्रक्चर में मोदी सरकार ने टू ज़ीरो में बहुत काम किया है, इसमें कहीं से दो राय नहीं है, हम तो इसको मानने के लिए तैयार थे। लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर में जो स्क्यूड फोकस था वो थोड़े दूसरे तरफ था कि भाई रोड बन गया, लेकिन जनता रोड पर चलने वाली तो होनी चाहिए, उसकी कैपेसिटी बिल्डिंग जो है वो भी कुछ कुछ हुआ, लेकिन मुख्य रूप से वो उस पर फोकस होना चाहिए था। तो एग्रीकल्चर का आप करते हैं, किसानों का करते हैं, ग्रामीण भारत का करते हैं, तो अपना वोटर बेस भी बढ़ाते हैं और आम आदमी को फायदा भी पहुंचाते हैं। कृषि में तो जरूर रिफॉर्म्स होनी चाहिए, इसमें कहाँ से दो राय है। तो ये सारी चीज़ हैं। और देखिए, अब मुझे लगता है ये सरकार बैलेंस रूप से चलेगी और खाली मुंबई से नहीं चलेगी, खाली मतलब आप समझिए कि इंडस्ट्री बेस्ड नहीं चलेगी, सोशल और इकोनॉमिक दोनों चलना चाहिए। मुझे लगता है कि ये चीज़ें इनको आ, मतलब ये कोर्स करेक्शन के साथ बैलेंसिंग फैक्टर में अगर ये गवर्नमेंट अगर ये बैलेंसिंग से चलेगी तो मैं समझता हूं कि फिर सही में ये NDA गवर्नमेंट होगी, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। ये शब्द में ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है इस चीज़।
तो सतीश जी, आप इसे कैसा एक बेहतर कदम मानते हैं?
मैं इसको बेहतर कदम मानता हूं। मैं मानता हूं कि जो डेमोक्रेसी चलता है वो चेक एंड बैलेंस से चलता है, सिर्फ एक तरह के इकोनॉमिक अप्रोच से नहीं चलता है, इकोनॉमिक पॉलिसी से। सिर्फ खाली इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ा दे और फिर जो है रोजगार सृजन ना हो, लोगों को फायदा ना हो, तो वैसा डेवलपमेंट किस काम का। तो जब भारत का गोल प्रधानमंत्री जी ने विकसित भारत का रखा है, तो मैंने भी, कल भी आपके शो में कहा था कि अब हमारे सामने चुनौती विकसित भारतीयों का है। तो इस जो ये जो है कि भाई एक तरफ आप ग्रोथ कीजिए ना, सारा बढ़ाइए, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाइए, एविएशन बढ़ाइए, टेलीकॉम बढ़ाइए, सब करिए। दूसरे तरफ जो सोशल इकोनॉमिक है, जैसे किसान का हुआ, जैसे आ, हम तो पता नहीं अभी वो सोशल जस्टिस वाला मंत्रालय जो एक होता है वो कौन कहाँ पर है, क्या है, उसका कौन मंत्री बने ये नहीं पता है। एग्रीकल्चर का है, आप कुछ भी कह लीजिए, क्या मान लीजिए कि लॉन्ग टर्म पॉलिसी हो सकता है कि एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंस कम करना है, ये होता आया है वेस्टर्न इकोनॉमीज में। लेकिन जब प्री मतलब इसकी बहुतायत हो पूरे देश में कि जो ग्रामीण भारत है वो अभी भी उस तरफ है, तो आपको एग्रीकल्चर को डेवलप करके उसका लोगों को आगे बढ़ा करके ये काम करना ही पड़ेगा ना।
जी जी बिल्कुल।
तो आप इंफ्रास्ट्रक्चर, इकोनॉमिक और ये सब बैलेंस करके सोशल इकोनॉमिक को चलेंगे।
ग्रामीण विकास भी इसीलिए इन्हीं को दिया गया है। और वो शायद एक थॉट में भी रहेगा जिस तरह की आप बात कर रहे हैं।
जी जी जी।
अनिल जी, एक परिवर्तन और आया है और वो भी वैसा है जिसमें खुद प्रधानमंत्री काफी जुड़े रहते हैं सीधे तौर पर, वो है प्रधानमंत्री आवास योजना, या मतलब मैं कहूं जो अर्बन डेवलपमेंट है उसमें आवास योजना भी इंक्लूड हो जाती है। और हरदीप सिंह पुरी साहब के पास पहले ये चार्ज था, उनसे लेकर अब ये मनोहर लाल खट्टर के पास चला गया है। और ये मैं जैसा कह रहा हूं कि काफी पसंदीदा मंत्रालय भी है और इंपॉर्टेंट तो है ही है। हमें लगता है कि बुरा काम तो नहीं कर रहे थे हरदीप सिंह पुरी साहब, बहुत अच्छा काम किया और उसमें प्रधानमंत्री रोजगार योजना में खूब घर भी, माफ कीजिए आवास योजना में घर भी बने। लेकिन मनोहर लाल खट्टर साहब के पास इसका जाना क्या दिखाता है? एक जो मुझे आइडिया है, जो मेरी सोच है, आप इसको फिर करेक्ट कीजिएगा, वो ये है कि उन वो जब मुख्यमंत्री रहे हरियाणा के, उस समय जो हरियाणा की अफोर्डेबल हाउसिंग स्कीम आई वो देश में सबसे बेहतरीन मानी गई, जिसमें बहुत अच्छे घर बने और तमाम चीजें हुई। क्या उनका ये अनुभव उनको ये मंत्रालय दिला रहा है या इसमें कुछ और व्यू पॉइंट भी है?
विपिन जी, आपका कहना बिल्कुल ठीक है। उसमें इनफैक्ट मैं और दो तीन बात जोड़ना चाहता हूँ कि इनका अनुभव सीएम का भी है, तो एक सीएम का जो अप्रोच होता है डेवलपमेंट और एग्जीक्यूशन का, स्टेट लेवल पे जो एग्जीक्यूशन का बड़ा महत्वपूर्ण, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो खट्टर जी वो वो एक्सपीरियंस लेके आए हैं, तो इससे उम्मीद है कि इस पे भी एक अर्बन डेवलपमेंट में फर्क पड़ेगा। और एक और बात मैं कहना चाहता हूँ, पहले जो सज्जन कह रहे थे कि ये shivraj chauhan का जो चॉइस है, उसमें मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, उनके जो टेन्योर है सीएम का, उसमें पूरा एग्रीकल्चर का जो हुलिया है मध्य प्रदेश में एक 180 डिग्री टर्न किया है पूरा, मतलब उसका ढांचा बदला है, उसका स्कोप बदला है, और अब वो भारत का फूड बोल माना जाता है। तो ये ज्यादा लोग जानते नहीं है, बट उन्होंने बेसिक लेवल पे इरिगेशन, जो क्रॉप्स का जो इंसेंटिव्स है, एमएसपी वगैरह, और ये जो आजकल जो नए ट्रेंड्स आए हैं, ये हर्ब्स का जो है, तो ये इन सबको उगाने में उन्होंने काफी इंसेंटिव्स दिया है। तो ये सब अनुभव लेके सेंटर में आएंगे, because हमें जो एग्रीकल्चर अभी आगे का जो देखना है वो पूरा उसका एक फ्यूचर बदलना है, जो ये पुराना हिसाब है वो बदलना है। उसमें शिवराज जी का जो अनुभव है वो बहुत काम आएगा। तो ये बहुत ही बढ़िया चॉइस है एग्रीकल्चर में।
जी ठीक है, तो हम इस पर और थोड़ा अब ये थोड़े दिनों में हमें और चीज़ें पता चलेंगी और अर्बन डेवलपमेंट मेरे लिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट था प्रश्न, इस पे और भी मैं चर्चा करना चाहूँगा आगे, क्योंकि अभी आज ही वो तीन करोड़ नए घरों के लिए फिर से आवंटन आया।
लेकिन इसके अलावा जो मिनिस्टर ऑफ इंडिपेंडेंट चार्ज है वो भी बड़े महत्वपूर्ण है। पाँच नाम थे यहाँ पे, राव इंद्रजीत सिंह, इसके अलावा जितेंद्र सिंह साहब, लगभग उनकी भी मिनिस्ट्री वही है जो पहले वाली थी और प्रधानमंत्री के साथ क्लोज टच में, जो एटॉमिक एनर्जी, स्पेस, ये सब खुद प्रधानमंत्री के पास है, विकास उन्हीं के वो जूनियर मिनिस्टर रहेंगे। अर्जुन राम मेघवाल साहब को लॉ मिनिस्टर जो था वो कंटिन्यूटी में है, इसके अलावा पार्लियामेंट्री अफेयर्स भी उनके साथ है। जाधव प्रताप राव, ये जो शिंदे गुट से आते हैं, इनको दिया गया है आयुष मिनिस्ट्री और हेल्थ और फैमिली वेलफेयर। और जयंत चौधरी आरएलडी वाले जो हैं उनको दिया गया है minister of state for skill development and entrepreneurship और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन भी वो साथ में रहेंगे। तो विजय साहब, ये जो पांच स्वतंत्र प्रभार वाले, राव इंद्रजीत सिंह भी इसमें, मैंने उनका नाम नहीं ले पाया, ये जो हैं इनको आप कैसे देख रहे हैं? क्योंकि Cabinet के बाद यही पांच महत्वपूर्ण सीटें, महत्वपूर्ण मंत्रालय थे जहां पर नजर थी सबकी।
जी बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि जो इंडिपेंडेंट जो एमओएस होते हैं वो नंबर दो पर आ जाते हैं Cabinet के बाद, और उनको एक तरह से देखा जाए कि वो प्रमोशन है उनका एमओएस के बाद का। उसमें सबसे महत्वपूर्ण है कि अर्जुन राम मेघवाल को आपको याद हो कि पिछली बार लॉ मिनिस्ट्री को भी एक बड़ा बदलाव किया गया था, किरण रिजिजू साहब वहां पर लॉ मिनिस्टर थे, उसके बाद अर्जुन मेघवाल को लाया गया। Arjun Meghwal parliamentary affair minister भी हैं। यदि आपको ध्यान हो कि संसद में प्रधानमंत्री जी के साथ प्रहलाद जोशी के अर्जुन मेघवाल दिखाई देते हैं। अर्जुन मेघवाल को स्वभाव से बड़ा बेहतर माना जाता है, तो वो संसदीय और कानून में बड़ा काम सरकार कर रही है, इसलिए ये जिम्मेदारी अर्जुन मेघवाल को दी गई। और प्रधानमंत्री की जो ज्यादा विश्वस्त लोगों में से उसमें से अर्जुन राम मेघवाल का नाम वहां पर देते हैं। जितेंद्र सिंह को कंटिन्यूटी में रखा गया है कि उस तरह से काम किया गया है। जयंत चौधरी के लिए एक मौका है क्योंकि वो बहुत पढ़े लिखे उस तरह के मंत्री हैं और सहयोगी दल में होने के बाद उनको स्किल डेवलपमेंट जो प्रधानमंत्री के पसंदीदा मंत्रालय में से, इसलिए ये नहीं कहा जा सकता कि प्रधानमंत्री ने उनको कोई छोटा मंत्रालय दिया गया है, वो उनको देकर मेरे ख्याल से जयंत चौधरी को एक बड़ी जिम्मेदारी दी है और इंडिपेंडेंट दी है, तो वो अपना काम दिखा सकते हैं, अपना काम कर सकते हैं। जाधव को भी आयुष मंत्रालय, आपको ध्यान हो कि मोदी सरकार में सबसे ज्यादा जिस पर एक जोर दिया गया, पहले आयुष मंत्रालय पर कोई इस तरह का काम नहीं होता था, लेकिन कोविड के दौरान भी और उसके बाद भी आयुष मंत्रालय पर काम दिया गया है। तो जाधव साहब, हालांकि मुझे पता पड़ा कि शिंदे साहब का जो ग्रुप है, जाधव साहब भी बहुत खुश नहीं है एमओएस हो इंडिपेंडेंट को लेकर, लेकिन मुझे लगता है वो मंत्रालय उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है जिस पर वो काम कर रहे हैं। और स्किल डेवलपमेंट तो प्रधानमंत्री के लिए और रोजगार के लिए जिस पर बार बार चर्चा हुई, इन चुनावों में बेरोजगारी सबसे बड़ा इशू रहा, तो स्किल डेवलपमेंट बेरोजगारी को दूर करने में कितनी मदद कर सकता है और एक नौजवान युवा मंत्री जयंत चौधरी को दिया जाए तो ये एक बेहतर काम है जिस पर प्रधानमंत्री ने जोर दिया है। मुझे लगता है कि ओवरऑल एक कंटिन्यूटी के साथ साथ ये जो सतीश जी कह रहे हैं, दोनों बातों का ध्यान रखा गया, समाज का भी और विकास का भी। अर्बन डेवलपमेंट में जो बात हुई वो मुझे थोड़ा सा लगता है कि अफोर्डेबल हाउसिंग तो ठीक है, लेकिन यदि आपको याद हो कि हरदीप पुरी साहब के रहते हुए प्रधानमंत्री का एक बड़ा ड्रीम प्रोजेक्ट था हंड्रेड स्मार्ट सिटीज का, मुझे नहीं पता, आप शायद आप बड़े शहरों में रहने वाले लोग हैं, आपको पता होगा कि स्मार्ट सिटीज जो हंड्रेड स्मार्ट सिटीज थे वो काम कहाँ तक पहुँचा और हरदीप पुरी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करने के अलावा कितना काम उसको पहुँचाया, क्या शहरों की सूरत बदली है, कितनी बदली है, किस लेवल पर वो काम पहुँचा है और क्या मुख्यमंत्री का अनुभव लेते हुए मनोहर लाल खट्टर उस अर्बन डेवलपमेंट के काम को आगे पहुँचा सकते हैं, क्योंकि वो डेवलपमेंट का एक बड़ा हिस्सा है, जो रोड सरफेस ट्रांसपोर्ट का जो नितिन गडकरी साहब कर रहे हैं उसके अलावा। तो इसमें बहुत महत्वपूर्ण है कि अर्बन डेवलपमेंट पर हरदीप पुरी साहब से क्यों लिया गया, क्या नहीं लिया गया, आपके मित्र रहे तो आपको ज्यादा जानकारी होगी, लेकिन अर्बन डेवलपमेंट बहुत बड़ा काम है जिस पर सरकार लगातार काम कर रही है। इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर एक बहुत महत्वपूर्ण है और वो सरफेस ट्रांसपोर्ट और अर्बन डेवलपमेंट, यदि सौ शहरों की सूरत मोदी 3.0 जिसे आप कहते हैं, यदि उसमें भी बदल जाती है तो विकसित भारत का जो एक ड्रीम है या जो स्लोगन है उसमें हम आगे बढ़ पाएँगे।
हम्म, आपने स्मार्ट सिटीज की बात की तो देखिए वास्तविकता तो यह है कि बहुत ज्यादा उस पर बातें आगे नहीं बढ़ी हुई, कुछ एक चीजें हुई अलग-अलग जगह, कहीं डिजिटाइजेशन हुआ, कहीं कैमरास का सेटअप बहुत अच्छा लगा कुछ कुछ शहर में, लेकिन जो स्वरूप शायद हम लोगों ने सोचा था कि स्मार्ट सिटीज का मतलब क्या होगा, कुछ एकदम ही नया देखने को मिलेगा, उस मोर्चे पे बात बहुत ज्यादा आगे बढ़ी नहीं और काफी समय से उसकी चर्चा भी थोड़ी सी कोल्ड बॉक्स में चली गई, तो शायद कुछ वो कारण रहे होंगे।
नहीं हुई।
लेकिन आवाज पे बड़ा जोर रहा, प्रधानमंत्री ने बार-बार अपने चुनावी भाषणों में भी ये कहा, अपने जो साक्षात्कार रहे उनमें भी कहा, और आज पहली कैबिनेट मीटिंग में उन्होंने वो बात भी की। वो आप, आपने देखा होगा ज्यादातर इंटरव्यूज में कह रहे थे कि मैं लोगों से नाम मंगा रहा था कि भाई किसी का छूट गया हो तो दे दो, हम आएँगे तो तुरंत करेंगे, और आज वो होता हुआ दिखाई दिया। तो ये सरकार के एजेंडे में ये चीज काफी ऊपर है। आ, सज्जन, और भी जैसे कुछ नाम है, अब चूंकि जो कोएलिशन के पार्टनर्स हैं उनका अगर हम देखें तो कैबिनेट में अब chirag paswan को उन्होंने फूड प्रोसेसिंग दिया, जो कि मैं मानता हूं कि आज के वक्त में एक इंपॉर्टेंट मंत्रालय है। जो भारत जिस तरीके से बढ़ रहा है और अभी खाद्य प्रसंस्करण में हम जितना काम कर रहे हैं और जितना आगे बढ़ना है, वो कोई ऐसा मंत्रालय नहीं है जो कि बस देना था इसलिए उनको दे दिया गया। आ, कुमार स्वामी साहब को भी आ, जो मंत्रालय दिया गया है और यहाँ पर सिंधिया जी से सिविल एविएशन लिया गया और अब उनको टेलीकॉम मंत्री बनाया गया। ये तो खैर उनके अंदर का रिजिग हुआ, लेकिन जो कैबिनेट के चेहरे रहे और जो बाहर से हैं जिनको देना था, उनके मंत्रालयों पर आप क्या कहना चाहेंगे? क्या वो उससे सेटिस्फाई होंगे या फिर आ, आ, बाद में कुछ शिकायतें निकल कर आएंगी? अभी तो मान लिया होगा।
देखिए, ओवरऑल जब नाम पब्लिक हो गया है तो ये तभी पब्लिक किया जाता है जब एक सेटिस्फैक्शन हो। रही बात तो आ, कोई भी अलाई है वो चाहेगा कि उसे ज्यादा कुछ मिले। इसमें सबसे बड़ी ध्यान देने वाली बात यह है कि टीडीपी का जो एक टेक्नोक्रेटिक मोड ऑफ गवर्नेंस पे जोर रहा है, तो देखिए सिविल एविएशन उनको मिला है, ये चीज दिखाता है कि किस दिशा में उनका जोर है। तो आंध्रा में कितने नए एयरपोर्ट्स बनते हैं, बाकी सब कुछ होता है, क्योंकि उससे लिंक इकोनॉमी डेवलप होती है। लेकिन यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि चाहे आप जयंत चौधरी साहब की बात देखें, स्किल डेवलपमेंट की, फूड प्रोसेसिंग की बात देख लें, इन सारी चीजों में ये जरूर देखिए कि और अर्बन डेवलपमेंट की भी बात मनोहर लाल खट्टर को दिया जा रहा है, क्योंकि आप tier one, tier two, tier three जो टाउन्स हैं उसकी जो डेमोग्राफी बदल रही है, आप देखेंगे उसकी डेमोग्राफी रूरल सेंटर से अर्बन की ओर जा रही है। गांव से आप टीयर थ्री में जाएंगे, टीयर थ्री से टू में जाएंगे, टू से वन में जाएंगे, और एस्पिरेशनल है तो मेट्रोपॉलिटन में जाएंगे। तो ऐसे में आपकी जो चेंजिंग डेमोग्राफी है, देखिए दिल्ली जैसे मेट्रोपॉलिटन में चालीस प्रतिशत जो डेमोग्राफी है वो पूर्वांचली है, जो कि इकोनॉमिकली वीक है, उसका एक डोमिनेंट सेक्शन। तो आप एक ऐसे आदमी को दें जिसका उस सेक्शन के एस्पिरेशन को लेके, रियल लाइफ चैलेंजेस को लेके थोड़ा अनुभव रहा है। तो हरदीप पुरी साहब का मेट्रोपॉलिटन इंडिया को लेके तो ठीक है, लेकिन वो खट्टर साहब वाली बात आप में नहीं आएगी। रही बात स्किल डेवलपमेंट की, तो आप देख ले ज्यादातर जो अनएम्प्लॉयमेंट की क्राइसिस आ रही है वो रूरल इंडिया में खासकर, और जो टीयर टू टीयर थ्री में भी, चूंकि कनेक्टेड स्पेस है, अर्बन स्पेस है, वो एग्रेरियन कम्युनिटी में जो धीरे धीरे एग्रीकल्चर का डिक्लाइन हो रहा है और नई जो जनरेशन आ रही है, जैसे जाट कम्युनिटी है, आप उसी तरीके से बाकी और भी एग्रेरियन कम्युनिटी को देख ले, उनके यूथ्स में जो क्राइसिस है, उनको आपको एग्री, एग्रीकल्चर से नॉन एग्रेरियन फील्ड में आपको एक नया अपॉर्चुनिटी देना है। फूड प्रोसेसिंग chirag paswan उसी चीज का पार्ट है। तो आप एक देख रहे हैं जो अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या है, रूरल डिसकंटेंट की समस्या है, अर्बन डेवलपमेंट की समस्या है, हाउसिंग की समस्या है, जो एस्पिरेशन और एंजाइटी है, वो दिखा रहा है कि ये वो मिनिस्टर्स हैं जो उस बैकग्राउंड से आते हैं, चाहे वो एग्रेरियन कम्युनिटी को डाइवर्सिफाई करना हो यूथ्स को, चाहे रूरल एरिया में नॉन एग्रेरियन सेक्टर्स को डाइवर्सिफाई करना हो, चाहे वो आप फूड प्रोसेसिंग से करें या नॉन एग्रेरियन एक्टिविटीज से करें। और इस तरीके से अर्बन डेवलपमेंट में भी जिस तरीके का, जिस डेमोग्राफी का आपको ध्यान रखना है, वो हरदीप पुरी साहब से ज्यादा खट्टर साहब कर सकते हैं, कम से कम ऐसी अपेक्षा है। तो ये लग रहा है कि जो मिनिस्ट्रीज दिए जा रहे हैं उसमें जरूर थोड़ी सेंसिबिलिटीज देखी गई है कि आप कितने फैमिलियर हैं, कितनी आपकी प्रायोरिटी बाय इंस्टिंक्ट आएगी, और उस लिहाज से हमें लग रहा है कि चाहे अलाइज का हो चाहे बीजेपी के विदिन हो, प्रायोरिटीज क्लियर है कि rural areas, agrarian areas, urban में जो हाउसिंग की प्रॉब्लम्स है, रूरल एरियाज और सेंसस के कारण एक बैकलॉग जो है कि जो एक्चुअल पॉपुलेशन है, जो डेटा है, उसको बिल्कुल साइड में रखते हुए सीधा हाउस अलोकेट करना, किसी का नाम ना छूटे, इरेस्पेक्टिव ऑफ द ट्वेंटी इलेवन का जो सेंसस है, ये भी दिखा रहा है कि सरकार सेंसस के कारण लेटेस्ट जो डेटा अभी नहीं है, जिसका एक क्रिटिसिज्म भी अपोजिशन कर रही है, उसका रास्ता सरकार ने निकाला है। और देखिए, जब एक कच्चे से पक्का हाउस बनता है तो केवल वो हाउस नहीं होता है, फिर आप एक एस्पिरेशन को ट्रिगर करते हैं। जब हम लोग रूरल इंडिया में जाते हैं या tier two, tier three cities में जाते हैं तो बहुत बार फॉर्मल कंज्यूमर्स डेटा कैप्चर नहीं कर पाता है, लेकिन आप देखेंगे एक पक्का हाउस, फिर एस्पिरेशन आपकी वो साइकिल से बाइक पे जाती है, सेकेंड हैंड कूलर पे, सेकेंड हैंड एसी पे, आपके कंजम्पशन एफएमसीजी पे, ड्यूरेबल्स पे, सबको वो बढ़ाता है, क्योंकि फिर आप साइकोलॉजिकली रिलेट करने लगते हैं। तो उस तरीके से ये ओवरऑल एक बहुत ही सही अलोकेशन है और जिन लोगों को दिया गया है उनसे उम्मीद है कि आप दलित समाज से आए, डोमिनेंट एग्रेरियन कम्युनिटी से आए, आप ऐसे जगह से आए जो आप रूरल और अर्बन सेंसिटिविटीज को समझते हो, अर्बन डेवलपमेंट में, हाउसिंग स्कीम्स में, वो बड़ा ही एक बैलेंसिंग मुझे लग रहा है। पहली बार NDA टू से NDA थ्री में मुझे लग रहा है ज्यादा इन्वेस्ट किया गया है मिनिस्टर्स जो अलोकेट हुए हैं उनके बैकग्राउंड को देखते हुए। जी।
हम्म, शायद इसीलिए थोड़ा समय भी लगा, कल रात से इंतजार था, सुबह हर पल हर घंटा कि ये आने वाला आने वाला, और होते होते वो शाम होते हुए आया। आ, अनिल साहब, ये जो पूरा ग्रोथ और इंफ्रा वाला फोकस, अब देखिए यहाँ पर ना वित्त मंत्री बदले ना कॉमर्स मिनिस्टर बदले, वो उन मिनिस्ट्रीज उन्हीं के पास में है, रेलवे भी अश्विनी वैष्णव साहब के पास में, गडकरी साहब के पास में उनका मंत्रालय। तो जो बड़ा फोकस एक विकास का, ग्रोथ का, डेवलपमेंट का, इंफ्रास्ट्रक्चर का था, वो इंटैक्ट रहने वाला है। क्या मैसेज लेगा इससे बाजार, मार्केट?
तो ना, बिल्कुल वो कंटिन्यूटी है, वो तो साफ है। और जो उन्होंने जो एक्सपेरिमेंट किया है, जो जो तब्दीलियां की हैं, वो जैसे सब कह रहे हैं कि सोशल ओरिएंटेड फोकस पे उन्होंने चेंजेस किए हैं, लेकिन इस तरफ जो है ये सी वो अंग्रेजी में एक कहावत है ना, if it is not broken why fix it. तो ये जो आप इंफ्रास्ट्रक्चर में देखेंगे, ग्रोथ, इकोनॉमी, ट्रेड, ये सब अभी एक तरीके से कंट्रोल में है और इन पे ये सरकार की एक्चुअली उपलब्धियां हैं। और इसमें इसके कारण जो है ये एक इसको अगर आप इंटरप्ट करोगे शायद नुकसान होगा, तो इसीलिए इस पे कोई चेंज नहीं है। एंड अभी आपको आप, आप सब जानते हैं पिछले साल में आठ प्रतिशत ग्रोथ आया है, आर्थिक ग्रोथ आया है देश का। तो ये पहली आई थिंक नौ या दसवीं बार हुआ है पूरे इतिहास में, आर्थिक इतिहास में। तो इस लेवल ऑफ मोमेंटम पे आप क्यों लीडरशिप चेंज करना चाहेंगे? तो एक तरीके से कंटिन्यूटी है और जो अभी चल रहा है वो बनता रहेगा और उसको ऑब्वियसली कंसोलिडेट करेंगे और पहला जो हमें मैसेज मिलेगा बजट से ही मिलेगा।
हम्म, तो बजट में क्या उम्मीद रहेगी सर? देखिए अब ये नई आ, आ, वो तो आ गई अब, लेकिन देखिए कोएलिशन की गवर्नमेंट है तो डेफिनेटली थोड़ी देर पहले जो चर्चा में बात आई थी कि जो क्षेत्रीय दल होते हैं, लोकल पार्टीज होती है, उनका फोकस ये रहता है कि उनके राज्य को क्या मिले। तो यहाँ तो हम देख रहे हैं, लेकिन चूंकि आपने बजट का जिक्र किया और वो ज्यादा दूर है नहीं, क्या बजट में थोड़ा हम उस तरह का टिल्ट देखेंगे जहां पर आपको आंध्र प्रदेश को, बिहार को कुछ एक्स्ट्रा मिलता हुआ नजर आएगा?
विपिन जी, वो शायद बजट में उतना ना रिफ्लेक्ट हो, पर एक तरीके से सिग्नल होगा।
हम्म।
मुझे मैं, मेरे हिसाब से दो तीन कंपोनेंट है बजट के। एक तो जो है कि एक जो मैक्रो इकोनॉमिक जो स्ट्रेटजी है वो तो बरकरार रहेगा, because वो ग्रोथ नंबर जो भी आ रहे हैं वो साफ नजर आ रहा है कि जो है वो बहुत बढ़िया चल रहा है। दूसरा है रेवेन्यू साइड पे, इसमें जीएसटी है जो सबसे बड़ी समस्या है, और इसमें वो एक कमेटी बैठा हुआ है, वो रेट्स का जो एक तरीके रैशनलाइजेशन करना है वो तो अब इनको जल्दी ही करना पड़ेगा, because उसमें जो एक राजनीतिक फीडबैक मिला चुनाव से, काफी लोग खफा है, ये जो स्मॉल बिजनेस है ये सब काफी परेशान है, और एक तरीके से मिडिल क्लास कंज्यूमर भी परेशान है, तो एक तरीके से रैशनलाइजेशन इसका तो करना ही पड़ेगा। और डायरेक्ट टैक्स का जो है, पता नहीं मुझे कि इस बजट में कुछ करेंगे नहीं, बट शायद एक सिग्नल होगा मध्यम वर्ग की तरफ, जो मध्यम वर्ग का एक तरीके से मिडिल इंडिया से जो मैसेज आया है भारत सरकार के चुनाव के लिए, चुनाव के बाद, तो एक, एक, एक मैसेज तो जरूर जाएगा उनके लिए। और तीसरा जो हिस्सा है वो आपने सोशल सेक्टर का जो बोला, उस पे तो क्लियर फोकस आ रहा है, और जिस तरीके से कृषि मंत्रालय में एक बहुत ही अनुभवी और सक्सेसफुल सीएम को लेके आपने उस पे बिठाया है, तो एक क्लियर सिग्नल है कि अभी एग्रीकल्चर और सोशल सेक्टर प्राइमरी फोकस रहेगा। तो मुझे लग रहा है बजट में इसका भी बहुत इशारा रहेगा, और ज्यादातर एक पॉलिटिकल मैसेजिंग डेफिनेटली रहेगा बजट में, क्योंकि जो, जो इनके 60 सीट जो गिरे हैं बीजेपी के, अधिक मिडिल, मिडिल इंडिया में गिरे हैं, जो टीयर 2 टीयर 3 टाउन्स और जो rural India, upper rural India में है, तो इसमें एक अनएम्प्लॉयमेंट है, बाकी जो काफी समस्याएं हैं, अर्बनाइजेशन का जो आप कह रहे हैं, इनमें बहुत बड़ा चैलेंज है, because इस तरीके से केओटिक अर्बनाइजेशन है, कोई प्लान नहीं है। तो इन सब में मुझे, मेरे हिसाब से ये बजट बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। जो इंटरिम बजट में एक तरीके से लुकवार्म था, वो इस बजट में एक कंप्लीट चेंज होगा मेरे हिसाब से।
ठीक है, बजट पे भी नजर रहेगी क्योंकि ज्यादा समय है नहीं, लेकिन जैसा अनिल जी बता रहे हैं वो कुछ परिवर्तन हमको वहां पर होते हुए दिखाई दे सकते हैं। विजय जी, आप क्या एक जो बातचीत हो निकली थी या हम सबको एक थोड़ा ऐसा लगने लगा था कि क्योंकि ये कोएलिशन की गवर्नमेंट है और इसमें पार्टनर्स हैं और इसमें ऐसा होगा और खींचतान होगी, ये होगा वो होगा, लेकिन अब जब Cabinet सामने आई है उससे ऐसा कहीं नहीं दिख रहा कि इस तरह की कोई खींचतान है। छोटा मोटा जो है वो चलता रहेगा, वो हमेशा रहता है, वो तो शायद विद इन बीजेपी भी होता हो, हमको ना पता चलता हो, लेकिन मोटे तौर पर ऐसा कहीं नहीं लग रहा कि ये कोई कोएलिशन वाला मंत्रिमंडल आया। ये ऐसा लग रहा है कि हाँ बीजेपी का ही मंत्रिमंडल है, लेकिन उसमें थोड़ा सा ज्यादा स्पेस, ज्यादा सर्व सम्मिलित वाला मंत्रिमंडल निकल कर आया, क्योंकि NDA तो पहले भी रहा है।
जी विपिन, बिल्कुल ठीक बात है। देखिए, हम लोगों को आदत है कोएलिशन गवर्नमेंट की, यूनाइटेड फ्रंट गवर्नमेंट का ध्यान हमें याद है, मनमोहन सिंह सरकार का ध्यान है, लेकिन उसमें ध्यान रखने की बात यह है कि उसमें जो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है, जो लीड कर रही है, जिसके प्रधानमंत्री है, उनका हिस्सेदारी बहुत कम रही है। यदि मनमोहन सिंह की सरकार को देखें 2004 की पहली सरकार, तो वो 145 कांग्रेस के एमपी थे। यूनाइटेड फ्रंट में भी उसी तरह से जो जेडीयू जेडीएस जो रहा, जनता दल रहा, उसका बड़ा हिस्सा नहीं था। तो यहाँ पर अब कहने के लिए आपको एक अच्छा एक नया पैकेज मिला जिसे NDA आप कह रहे हैं। हालाँकि आप तो मोदी सरकार थ्री कर रहे हैं, मोदी 3.0 जब कह रहे हैं, इसका मतलब है कि आपको बस एक टच एंड गो जैसा NDA मिला है और उसमें 240 सीटें बहुत महत्वपूर्ण है। लोक लोकतंत्र में, डेमोक्रेसी में नंबर बहुत महत्वपूर्ण है। ये सरकार स्थायी सरकार है, ये गठबंधन के वो झंझावात, वो तूफान, वो आंधी नहीं देखने जा रही है जिसको आपको लग रहा हो कि आज कल गिरेगी, आज एक नाराज हो जाएगा, ऐसा नहीं है। और मुझे बहुत संभावना लग रही है भारतीय जनता पार्टी की जो दिग्गज नेता है वो इंडिया गठबंधन को अपना कुनबा संभाल कर रखने की जरूरत है, क्योंकि मुझे लगता है कि वो 300 प्लस करके ही इस गठबंधन को चलाएँगे। ये 244 का 232 की नरसिम्हा राव सरकार नहीं है जो पाँच साल तक इसी तरह से चलती रही बिना बहुमत के। मुझे लगता है अमित शाह जी और प्रधानमंत्री जी इसको थोड़ा सा और ज्यादा स्थायित्व देंगे, कुछ और नए जो राजनीतिक दल हैं वो इसमें शामिल हो सकते हैं। इसलिए उस तरह की बात नहीं है, लेकिन फिर भी प्रधानमंत्री ने जो गठबंधन के जो सहयोगी दल है उनको भी एक स्पेस दी है, जो अभी तक लग रहा था, आपने बहुत सारी बातें की कि एक अकेला सब पर भारी और अकेले ही प्रधानमंत्री चलाते हैं, या कुछ लोगों ने कहा दो लोगों की सरकार है, तो दो लोगों में अब कुनबा बढ़ गया है और कहा गया है कि हम दो लोग तो कुनबा इसको चला रहे हैं कुनबा को, लेकिन आप सब लोग भी बैठे, आजकल घरों में चलता है ना सर, बच्चों की भी सब लोगों को सुननी पड़ती है, तो वो सारे बच्चे, ये बच्चे नहीं है लेकिन सारे <laughs> सहयोगी दलों को भी लेकर सरकार चलेगी। और ये डेमोक्रेसी के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है कि भारतीय जनता पार्टी एक बड़े दल के तौर पर हो। और ये सवाल मुझे नहीं लग रहा, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जी को अनुभव नहीं है, मुझे इस सवाल में कोई दम नहीं लगता। गठबंधन की सरकार ज्यादा आराम से चल पाएगी और ज्यादातर दल जो है उनको, जैसे सज्जन ने भी कहा, उनकी अपनी राज जो राज्यों की जो इंस्पिरेशन है, वो जो इच्छा है उनको पूरा करने का काम है। जेडीयू को बिहार में देखना है, चंद्रबाबू साहब को आंध्र प्रदेश में देखना है, तो वो काम पूरे होते रहे और केंद्र सरकार केंद्र की तरह से चलती रहे, ये दोनों चीजें चलेंगी। इसलिए एक स्थायी सरकार के तौर पर और गठबंधन की सरकार आप कहना चाह रहे हैं, इसको NDA थ्री कहें, NDA फाइव कहें, जो आप कहना चाहें कहें, लेकिन 240 के बाद औपचारिक तौर पर गठबंधन की सरकार कहना ठीक है, लेकिन कोई राजनीतिक तौर पर, पॉलिटिकल तौर पर मुझे कोई बहुत इसमें डिस्टर्बेंसेस नहीं दिख रहे हैं। भले ही सिविल एविएशन बदल दिया गया हो, लेकिन सरकार में अभी टर्बुलेंस मुझे नहीं दिख रहा।
<laughs> जी अच्छा, आपने इसको कंक्लूड किया, राइट। ऐसा टर्बुलेंस नहीं दिख रहा। सतीश जी, इस पर आपकी राय बड़ी महत्वपूर्ण होगी।
देखिए, मेरी राय तो बड़ी स्पष्ट है और पहले से ही रही है। अगर विजय जी इसको सिर्फ बीजेपी की, मोदी जी की सरकार बता रहे हैं और ये भी कह रहे हैं कि आगे ये लोग जोड़ तोड़ कर लेंगे, तो मुझे लगता है कि ये ठीक नहीं रहेगा। अगर सहिष्णु और मतलब डायलॉग से, मेल जोल से ये मोदी 3.0 या NDA 3.0 ये चलती है तो ज़्यादा देश के लिए भी बेहतर रहेगा, मोदी जी के लिए भी बेहतर रहेगा। एक जो बहुत बड़ा जो सरकार के खिलाफ पिछले पारी में एक जो आरोप था कि ये प्रचार की सरकार थी और एक तरफा सरकार थी, उसमें अगर बदलाव हो जाता तो न सिर्फ विदिन मतलब NDA पार्टनर्स बल्कि कुछ ऑपोजिशन से भी इनपुट लेना चाहिए। नंबर टू। नंबर थ्री, मैं ये कहता हूं कि ये चुपचाप काम करे सरकार तो ज़्यादा बेहतर है। मतलब इस तरह से अब तक कुछ घटना नहीं हुई, कुछ गड़बड़ नहीं हुआ, बड़ी बढ़िया से चुपचाप सन्नाटे से सब कुछ हो गया, ये बहुत अच्छे अच्छा साइन है। चौथी बात जो मैं कहना चाहता हूँ, देखिए ये आप अप्रोच में क्या रहा कि पहले जो सरकार थी बहुत कंसंट्रेशन ऑफ पावर से एक जगह ये व्यक्तिवादी हो रही थी। अब मंत्रिमंडल बटा है तो सिर्फ उनको टास्क ना दिया जाए, उनसे भी क्रिएटिव आइडिया लेकर के ये चला जाए तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। कुछ जो मैं समझता हूँ जो महत्वपूर्ण चीज़ जिसका जिक्र पहले भी लोगों ने किया, देखिए अभी इस देश में ना स्किल डेवलपमेंट और विश्वकर्मा योजना जो एक पिछली बार आई थी, इसकी बड़ा, इसका बहुत महत्व है, मैं समझता हूँ। बहुत एक्सप्लेन कर दिया आ, सज्जन ने, आ, वो वो बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो गिव एंड टेक से ये सरकार चले तो मोदी जी की लेगेसी भी बहुत बड़ी रहेगी। ये नहीं कि फिर से इधर से मिला लिया, उधर से मिला लिया, ये तोड़ दिया, वो जोड़ दिया, एक मेजर फैक्टर यही रहा है। और सब कुछ अच्छा रहता विजय जी, सज्जन जी, आ, आ, तो बहुत सब कुछ अच्छा रहता तो, तो सही था कि वो 400 पार वाला जो नारा था वो आ ही जाता। तो कहीं ना कहीं जो लेसन मिला है कि तमाम मजबूती के बावजूद, तमाम इतना शक्तिशाली नेता, संगठन, संसाधन के बावजूद आप 240 पे रह गए हैं, इसको स्वीकार करना चाहिए। और अगर आप 232 तो नरसिंह राव के भी थे, और जितना कूली वाजपेयी जी की सरकार चली थी, एक NDA चली थी, एक NDA सरकार, तो वो उसका, उसकी, उसका एक चुनौती भी है, अवसर भी है कि मोदी जी ये प्रूफ कर दें, ये प्रूफ कर दे, राष्ट्रहित में मैं कह रहा हूं, भारतीय राजनीति के हित में बोल रहा हूं, संसदीय लोकतंत्र के हित में बोल रहा हूं कि वो सबको मिलके लेके चले तो फिर वो बहुत बड़े नेता कहलाएंगे जब कभी इतिहास लिखा जाएगा। तो अगर फिर वो पुरानी रणनीति से चलेंगे जैसा विजय जी ने कहा है, उसका संकेत दिया है, तब तो मुझे नहीं लगता है, तब तो फिर वो सरफेस टेंशन दिखने लगेगा।
<laughs> आप लोग बहुत अच्छे अच्छे जुमलों से टर्बुलेंस, सरफेस टेंशन, इनसे <laughs> जी जी।
एक चीज विपिन, मैं एक चीज जोड़ना चाह रहा था, केवल मैं ये कह रहा हूँ कि ऐसा नहीं है, मैं तो कह रहा हूँ कि घर में आजकल घर में सब बच्चों को भी साथ लेकर बैठते हैं, तो गठबंधन की सरकार में सबको साथ लेकर चलेंगे।
मोदी जी से सीखा है।
लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि गठबंधन का जो टर्बुलेंस है, जिसकी आशंकाएं सब लोग जाहिर कर रहे हैं, वो इसमें नहीं दिखाई देगा।
हम्म,
और बिना तोड़फोड़ के भी वो चाहेंगे कि ये एक और मजबूत स्थायी सरकार बने, ये वो कोशिश करेंगे। लेकिन सबको साथ लेकर चलने की कोशिश यहाँ पर भी दिखाई दे रही है। और गठबंधन के जो सहयोगी दल है, बहुत छोटे सहयोगी दल है, मतलब नंबर के हिसाब से कह रहा हूँ, फिर भी उसको सबको शामिल किया गया है, सब लोगों को सरकार में लिया गया कि एचएएम जैसी पार्टी को एक मंत्री को, एक एमपी को लेकर भी एक Cabinet मिनिस्ट्री दी गई है। तो इसका मतलब है कि सबको साथ लेकर चलने की तो कोशिश है।
हम्म।
और जो सतीश जी कह रहे हैं उससे मैं बहुत सहमत हूँ कि वो 240 का जो झटका है वो धीमे से नहीं लगा है, जोर से लगा है।
<laughs> बिल्कुल नहीं, आप दोनों ही, आप जो मैं आप दोनों से सहमत हूं, क्योंकि शायद आप दोनों ही एक ही बात को कह रहे हैं, बस शायद कहने का थोड़ा अंतर जो भाषा में है और जो जिस परिप्रेक्ष्य में कह रहे हैं वो शायद थोड़ा सा है, बाकी बात मुझे एक ही लग रही है। एक छोटा ब्रेक ले रहा हूं, ब्रेक के बाद वही कि अब मंत्रिमंडल तो बन गया, लेकिन मंत्रिमंडल की तस्वीर सामने आ गई, सब बंटवारा हो गया विभागों का, अब इनको चलाने का मौका होगा। तो जब वो चलेंगे तो सारे पहिए आपस में सही, उसमें विजय जी मैं ये नहीं कह रहा कि <laughs> वहाँ गड़बड़ होगी कुछ भी, लेकिन फिर भी सबको साथ लेके चलना है, तो पहले से तो मामला अलग है, थोड़ी सी डगर अलग है, इस अलग डगर में और क्या-क्या होता हुआ दिखाई दे सकता है उस पर थोड़ी सी चर्चा करेंगे। छोटा ब्रेक, बातचीत जारी रहेगी। कि नए मंत्रिमंडल की, और ब्रेक से पहले काफी चर्चा हुई कौन सा नाम कहां क्या, मोटे तौर पर टीम वही है जो हमने पहले देखी, लेकिन और थोड़ी सी कंप्रहेंसिव है। यहां पर गठबंधन के जो पार्टनर्स हैं उनको भी कई पोर्टफोलियोज दिए गए हैं, और लेकिन जो मोटा खाका है, जो टीम दिखती है जो पहले थी, बाहर से तस्वीर लगभग वही नजर आ रही है। अब ब्रेक के बाद समय थोड़ा-थोड़ा रहेगा तो अपने चारों ही मेहमानों से मैं चाहूंगा क्विक कमेंट कुछ कि आगे चैलेंजेस किस तरीके के रहेंगे। अनिल जी, अब इस तरह के फैसले, मान लीजिए कि नए कृषि कानून, मान लीजिए कि नोटबंदी जो कहा गया था कि काले धन की सफाई के लिए, अब जब इस तरह के फैसले लेने होंगे कभी, जो काफी बड़े और बोल्ड फैसले हैं, तो क्या वो लेना उतना आसान होगा जब गठबंधन में आपके पार्टनर्स भी थोड़ा सा ज्यादा बेहतर स्थिति में, ज्यादा मजबूत स्थिति में, ज्यादा राय मशवरा लगेगा?
जी, ये कहना मुश्किल है कि आसान रहेगा, मुश्किल रहेगा, क्योंकि विपक्ष का जो एक तरीके से बॉडी लैंग्वेज है वो कॉन्फ्रंटेशन का है। तो सरकार चाहे छोटे कदम उठाए या बड़े कदम उठाए, एक एक तरीके से ऑपोजिशन काफी सख्त रहेगा। और आप हम देख रहे हैं अभी से ही किसानों के साथ एक जो एजिटेशन चल रहा है, वहां पे विपक्ष के कुछ नेता लोग पहुंच।
मैं मेरा अनिल जी सवाल ये था कि within the party, within the within the government itself, क्योंकि अलग-अलग घटक दल हैं, मान लीजिए कि जेडीयू कहे कि साहब थोड़ा इस पर विचार कीजिए, मान लीजिए कि टीडीपी बोले कि नहीं नहीं थोड़ा इसको देख लीजिए।
हाँ विपिन जी, वो तो साफ नजर आ रहा है क्योंकि शुरू से ही वो अग्निपथ, जो अग्निवीर का जो स्कीम है उस पे जो टिप्पणी आई है जेडीयू से और टीडीपी से, तो उससे संकेत है कि वो सरकार वो क्रिटिसिज्म उठाएगा, मतलब जो इनका जो क्रिटिसाइज किया है, और उसको शायद उम्मीद है कि उसमें तब्दीलियां लाएंगे। तो ये तो पक्का है क्योंकि एक तरीके से ये गठबंधन है जिसमें इनकी एक आवाज है, खास करके इनके सीट भी हैं और बीजेपी के जो कम सीट हुए हैं, तो इसके दोनों को मिला के और एक जो मैसेज आया है इलेक्टोरेट से ये कि सुनना चाहिए, तो वो तो मुझे लगता है जरूर होगा।
जी विजय भाई, आपकी राय इसी सवाल, सवाल मेरा सबके लिए सेम रहेगा। सर म्यूट पर हैं, प्लीज ऑन कर लीजिए।
सॉरी, बिल्कुल ठीक बात कह रहे हैं अनिल साहब। और मैं समझता हूँ कि जब गठबंधन की बात होगी, जो जेडीयू और टीडीपी दोनों ने पहले ही साफ कर दिया, जैसे दो महत्वपूर्ण इशू हैं। अब आंध्र प्रदेश में मुसलमानों को आरक्षण की बात है, उस पर भारतीय जनता पार्टी का क्या रुख रहेगा? क्या मुझे नहीं लगता कि आंध्र प्रदेश में टीडीपी तो अपने रुख को बदलने वाली है, या जेडीयू ने जिस तरह से जातिगत आरक्षण की बात की है उस पर क्या काम होगा। तो वो छोटे मोटे दबाव, और देखिए घर में बर्तन होते हैं तो खटकते ही हैं, वो सब तो काम चलेगा ही और दबाव भी बना रहेगा। और ये बेहतर बात है कि एक सब मिलजुल कर इस सरकार को चलाए। और अर्बन डेवलपमेंट पर जितनी चर्चा हुई है उसको किस तरह से करेंगे, छोटे-छोटे दल भी अपनी अपनी बात रख सके और उसको सरकार सुने और उस पर एक थोड़ा सा नरम रवैया अपनाए, तो वो मेरे ख्याल से बेहतर होगा। जो एक छोटा स्लोगन होता है कि टीम वही सोच नहीं, अगर ऐसा हुआ तो शायद बेहतर तरीके से चल पाएंगे।
ठीक है सज्जन जी।
देखिए विपिन जी, दो चीजें हैं। एक तो ये धारणा कि गठबंधन की सरकार बोल्ड पॉलिसीज, बोल्ड फैसले नहीं लेती है, ये इसका कहीं सत्यापित नहीं होता। नरसिम्हा राव की सरकार हो या पास्ट में NDA वन की सरकार हो, बहुत सारे बोल्ड फैसले लिए गए थे, इकोनॉमिकली बोल्ड फैसले भी लिए गए थे। बस तरीका क्या बदलेगा कि आप उसे कैसे इंप्लीमेंट, जब हम कहते हैं ना कि शॉक थेरेपी आएगी, क्या शॉक थेरेपी जब आएगी उसका मतलब ये है, ये नहीं है कि बोल्ड फैसले नहीं आएंगे, ट्रांसफॉर्मेटिव फैसले, नए फैसले नहीं आएंगे। उसका सीधा सा मतलब ये होगा क्या वो उसी तरीके से आएंगे कि किसी को आहट नहीं लगी और वो फैसले आ गए। हमें लगता है कि अभी का क्वेश्चन कि क्या से ज्यादा कैसे होगा उसमें हम तब्दीली जरूर देखेंगे, लेकिन एक चीज जो तय है, बोल्ड फैसले होंगे, पॉलिसी कंटिन्यूटी रहेगी। लेकिन जैसा सतीश सर कह रहे थे, इसमें आप देखेंगे कि इसमें वाइडर कंसल्टेशन होगा, श्रेय जो है वो घटक दल भी लेंगे इस चीज का, बोल्डनेस में कहीं भी कमी नहीं आएगी, पॉलिसी कंटिन्यूएशन है, कंसल्टेशन वाइडर हो जाएगा। जी
ठीक है सतीश जी, आपकी राय।
देखिए, मैं दो बातें कहना चाहता हूँ। पहली चीज, मोदी जी को अब खोने के लिए कुछ भी नहीं है, कुछ सब कुछ है अब पाने के लिए, तो इसका फर्क हमें दिखना चाहिए। आपको कुछ बोल्ड फैसले भी हो सकते हैं, जो कुछ नहीं कर पा रहे होंगे पहले वो भी शायद अब कर जाए, पता चले कि आप थोड़ा सा मोदी जी ज़्यादा सेकुलर हो गए हैं पहले से। मैं इस तरह की एक बात है, तो विनम्रता भी ज़्यादा दिखाएंगे, तो एक बात यह है, दिखाना चाहिए। दूसरी बात है जो आपने जो सवाल किया था कि कंसल्टेशन या गया, देखिए ये सरकार का कंट्रोल तो मोदी के हाथ में रहेगा, लेकिन डोर जो है सरकार के भीतर भी मोदी जी के हाथ में रहेगा। सरकार का जो एक प्रकार का डोर है वो बाहर रहेगा, चाहे वो पार्टी में भाजपा के अंदर रहे, चाहे सहयोगी हो पार्टी के नेताओं या उनके यहाँ रहे, मैं एक डोर वहां रहेगा। यही एक फर्क पड़ा है। हो सकता है जो मंत्री बन गया हो तो मौज में रहेगा, भैया मंत्री तो हम हो गए हैं मोदी जी के यहाँ, बस ठीक है चलो। लेकिन जो नहीं बने हैं, जो बाहर हैं, जो सब चीज पे लेंस लगा के खड़े रहेंगे, तो वहां से एक प्रेशर आएगा। इसलिए बेस्ट स्ट्रेटजी यही कहता है, टीम वही ठीक है जी, तरकीब नहीं।
<laughs> चलिए, टीम वही तरकीब नहीं। थोड़ा समय मेरे पास और एक आध सवाल में और ले लेता हूं। विजय भाई, यहाँ पर अब क्योंकि पहले अगर कोएलिशन गवर्नमेंट हमने देखी है, पहले भी बहुत सारी देखी है, लेकिन वही है कि समय तो हमेशा परिवर्तनशील है, वो हमेशा एक जैसा नहीं है। और अब की कोएलिशन गवर्नमेंट और पिछली कोएलिशन गवर्नमेंट में थोड़े बहुत तार हम जोड़ सकते हैं, लेकिन सीधी सीधी तुलना तो मैं भी समझूंगा कि सही नहीं होगी। लेकिन क्या ये जो सरकार है ये पाँच साल तो खैर पूरा करने ही वाली है, लेकिन आगे चलते हुए हम इसमें कुछ और जोड़ तोड़ होते हुए देखेंगे?
मुझे लगता है विपिन की कुछ और जोड़ तोड़ जोड़ तोड़ कहें या कुछ भी परिवार बढ़ाना घटाना की बात हो सकती है, कुछ महाराष्ट्र के चुनावों के बाद हो सकती है, कुछ उससे पहले हो सकती है, ये सब बातें हो सकती है कि उसमें हो। और गठबंधन की सरकार पर आप जोर मत दीजिए, उससे ज्यादा महत्वपूर्ण एक काम जो इस बार बड़ा बदलाव हुआ है वो ये है कि बहुत लंबे समय बाद एक मजबूत विपक्ष यहाँ पर सामने आया। तो वो जो 232 एमपीज का जो विपक्ष है ना, वो भी अपने आप में एक ट्रिगर बटन अपने पास रखा हुआ है।
हम्म।
केवल आप गठबंधन के दलों के साथ ही जोड़कर रखेंगे वो सरकार को तय करेगा, ऐसा नहीं है जैसे पिछली बार कितने, अब तो नंबर गिनना भी मुश्किल हो गया है, सतीश जी जैसे लोगों को याद होगा, इतने एमपीज का जिस तरह से सस्पेंशन हुआ या जो बिल्स थे बिना डिस्कशन के पास हो गए, बहुत सारे ऑर्डिनेंसेस जारी किए गए, तो उन सब पर भी सरकार पर एक विपक्ष का, मजबूत विपक्ष का दबाव रहेगा।
डेढ़ सौ, डेढ़ सौ।
तो उसको भी ध्यान रखिए, आप विपक्ष को नजरअंदाज मत कीजिए, वो भी एक बड़ी ताकत है। हम केवल गठबंधन के सहयोगी दल तो हो सकता है कि कम दबाव रखें, सरकार में बने हुए हैं तो सरकार को बनाए रखने के लिए, मंत्री बने रहने के लिए, गठबंधन में रहने के लिए रख सकते हो, लेकिन एक मजबूत विपक्ष बहुत लंबे समय बाद आया है। 232 हैं और कांग्रेस भी एक मजबूत पार्टी के तौर पर वहां पर उभर कर आई है, हंड्रेड उसने अपनी सेंचुरी पार कर ली है, तो वो भी उनके लिए ताकत वाली, दबाव वाली बात होगी। उसको ध्यान में रखना होगा सरकार को कि अब वो केवल मनमानी स्तर पर संसद को नहीं चला सकती। हो सकता है जब अभी 21 जून से जब सेशन शुरू होगा, 18-19 को तो शपथ ग्रहण होगा और फिर उसके बाद 20 को स्पीकर का चुनाव होगा, 21 को जब राष्ट्रपति जी का अभिभाषण होगा, उसके बाद जब नई संसद शुरू होगी तो वो ताकत भी आपको दिखाई देगी। वैसे इस पैनल में सबसे बुजुर्ग सतीश जी हैं, तो उनकी बात को आपको मानना चाहिए और प्रधानमंत्री जी शायद उसको मानेंगे।
जी तो आ, नहीं, ये आपका बहुत अच्छा पॉइंट है और इस पर किसी ने अलग से भी चर्चा करेंगे कि हाँ जी।
मैं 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 नहीं नहीं मैं मैं कह रहा हूं इस सरकार को प्रचार और फरमान से बचना चाहिए और थोड़ा वही जो मैं पहले कह रहा था, तरकीब से अब एक ही सरप्राइज बाकी बाकी है, बाकी तो सब सामने आ गया, स्पीकर कौन होगा लोकसभा का।
जी जी हाँ, वो वो भी एक बड़ा प्रश्न है कि स्पीकर कौन होगा, और ये भी है कि विपक्ष वाली जो पॉइंट लेकर आए विजय भाई, इसको भी हम किस दिन बड़े उस पर करेंगे कि ये विपक्ष अब पहले से काफी अलग विपक्ष है, तो इसकी एक अपनी परिपाटी सामने आएगी या उसकी अपने मुश्किलात या जो भी आप कहें कि उसका एक अलग रोल हमें देखने को मिलेगा। सज्जन भाई, बस आ, आ, एक मिनट है, उसी में एक यक्ष प्रश्न है और वो ये कि ये जो दो बड़े पार्टनर्स हैं इनका जो इतिहास है वो बहुत अच्छा नहीं रहा है, क्या ये कहीं दिमाग में होगा पीछे सरकार के?
नहीं नहीं, देखिए ये जो केवल उनके चाहने से नहीं होगा, ये भी देखना होगा कि उनके अपने विकल्प दूसरी तरफ जाने से, वो भले ही NDA को छोड़ दे, बीजेपी को छोड़ दे, इंडिया की तरफ जाने से सरकार बनती हुई वो बहुत ही, ये बात तब आती जब देखिए पहले जो गठबंधन की सरकार थी उसमें दो बड़ी पार्टी के संख्या में बहुत बड़ा फर्क नहीं था। अभी भी कांग्रेस निन्यानवे पे है और बीजेपी 240 पे है, तो जो ये दो बड़ी पार्टियां हैं इनके भी अपने विकल्प जो हैं वो बहुत ही लिमिटेड हैं। इस कारण से इस बात में सब किसी की विश्वास है कि चाह भी ले तो भी बहुत ज्यादा अस्थिरता की गुंजाइश या संभावना कम है।
जी तो चलिए, सारे घटक आपस में एक दूसरे को संतुलित करते हुए नजर आएंगे, चाहे वो कोएलिशन के पार्टनर्स हो, गठबंधन के पार्टनर्स हो, विपक्ष हो, विद इन the सरकार हो, मंत्रालय बढ़ गए हैं, नया स्वरूप सामने आ गया और अब वक्त शुरू हो रहा है काम करने का और वहीं से काम की समीक्षाएं शुरू होंगी और हमें आगे चलते हुए जो भी आज हमने सारी बातचीत की है उन सब को हम जब घटता हुआ देखेंगे तो फिर वो एक बड़ी पिक्चर हमारे सामने तैयार होती नजर आएगी। बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का इस कार्यक्रम में हमारे साथ शामिल होने के लिए। नमस्कार।